नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं स्टेट जी के जीएस विद अभी में। झारखंड भूगोल में आज हमारा क्लास नंबर थ्री होगा। फर्स्ट क्लास में हमने कृषि को कंप्लीट किया था, सेकंड क्लास में हमने मिट्टी को कंप्लीट किया है और थर्ड क्लास आज हम लोग नदी घाटी परियोजना को कवर कर रहे हैं। ये तीनों के तीनों ऐसे टॉपिक है जहां से आपके एक सवाल यानी कि तीन सवाल आपके मैंने कवर करवा चुके हैं jharkhand gk की अगर बात कर लें। साथ के साथ मैंने इसके साथ ही मैंने क्या कराया था, भारत की कृषि, भारत की मिट्टी और आज भी मैं भारत की परियोजनाएं पूरे के पूरे कवर कराऊंगा। तो यहाँ से भी आपके चांसेस है कि इन तीनों में से कम से कम दो टॉपिक से आपके उस सेक्शन में यानी कि भारत भूगोल से आपके जो है दो क्वेश्चन कम से कम तो जरूर बनेंगे, जहां से आपके तीस सवाल आने वाले हैं। तो देखिए इस तरह से आप चीज़ों को तैयारी करिए मेरे साथ मिल करके। झारखंड हिस्ट्री के अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो मेरे मेन चैनल जो वो focus study with abhi है वहाँ से आप फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज मैं इस वीडियो में ही पूरा का पूरा कंप्लीट जो दो वीडियो और बची है उसको कंपाइल करके मैं यहाँ पर ही डाल दूंगा, तो आप यहाँ से भी उसे देख सकते हैं, ठीक है। और वो दो वीडियो मैं नहीं दे पा रहा हूँ हिस्ट्री में क्योंकि अभी मैं चैंपियन जीके सीरीज जो स्टार्ट किया हूँ एनटीपीसी के लिए, एसएससी सीजीएल सीपीओ के लिए और आपके लिए तो मतलब कि रामबाण की तरह है वो वीडियो। जो लोग भी आपने से जो सचिवालय की तैयारी कर रहे हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, या फिर आप मेरे focus study with abhi में जाइएगा, वहाँ पर जीके चैंपियन जीके सीरीज के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ, तो एंशिएंट हिस्ट्री का पूरा का पूरा धज्जिया उड़ा रखा हूँ वहाँ पे मैंने, डिटेल डिस्कशन, एक एक क्वेश्चन, मतलब आपके एग्जामिनेशन के काफ़ी ऊपर लेवल का। देखिए सिलेक्शन तो यूं ही होगा मेरे भाई अगर आप मेरे को अच्छे तरह से फॉलो कर लिए तो। देखिए झारखंड हिस्ट्री आपको ऐसी इस तरह से करा दिया कि तीन से चार क्वेश्चन आएंगे वो आप सही करके आएंगे जितने मैंने करवा दिए। झारखंड भूगोल भी आप सही करके आएंगे जैसे आप मुझे फॉलो कर रहे हो। साथ ही साथ आप झारखंड के भूगोल के साथ भारत के भूगोल को भी कवर कर रहे होंगे, मतलब चार से पाँच क्वेश्चन आएंगे वो आपके कवर हो जाएंगे। झारखंड की हिस्ट्री के साथ आप इंडियन हिस्ट्री के मेरे पूरे के पूरे वो चैंपियन जीके सीरीज को फॉलो कीजिए, वहाँ कवर हो जाएंगे। साइंस के लिए भी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आप मतलब कि आंख बंद करके भी फॉलो कर सकते हैं, बट मैं नहीं कहूँगा, आप कंटेंट पे फॉलो कीजिए, आपको सब कुछ सब कुछ सब काफ़ी आप ग्रेजुएट है तो आपको सब कुछ सारी चीज़ें पता है, ठीक है। और जो लोग हमारे टेस्ट सीरीज सचिवालय के लिए जो मेनली मैंने जो लॉन्च किया, आप में से जितने भी लोग इंटरेस्टेड है ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पर इस नंबर पर जो है आप व्हाट्सअप कीजिएगा seven eight seven zero one two one three two one पर। मनीष जी का ये नंबर है, आप यहाँ पर व्हाट्सअप करके मनीष जी से आप सारा डिटेल ले सकते हैं कैसे कैसे। वन फोर्टी नाइन केवल टेस्ट सीरीज का है, जिसमें से आपको पूरा का पूरा पंद्रह टेस्ट सीरीज और साथ में झारखंड हिस्ट्री जो मैंने बनाई है, जो मैंने मतलब कि उसके बाहर तो आपके क्वेश्चन ही नहीं आने वाले, तो वो सारी चीज़ वो दो चीज़ आपको वहाँ पर मिलेंगे, झारखंड हिस्ट्री के नोट्स और आपको पंद्रह का पंद्रह test series. Seven eight seven zero one two one three two one, ठीक है, इस नंबर पर व्हाट्सअप करना है seven eight seven zero one two one three two one पर, और ये हिंदी लैंग्वेज में ये टेस्ट सीरीज है। तो आज की क्लासेस हम लोग स्टार्ट करते हैं नदी घाटी परियोजना। देखिए यहाँ से आपको चार से पांच परियोजनाएं पढ़नी होती है झारखंड के संदर्भ में, लेकिन अगर हम यही भारत के संदर्भ में बात कर ले तो केवल झेलम नदी में तीन परियोजनाएं होती है, चिनाब में तीन से चार परियोजनाएं, तो वहां से भी आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो पूरा का पूरा मैं यहाँ लेकर के आया हूँ, इसके लिए आपको परेशानी बिल्कुल नहीं होनी है। तो बात करते हैं सबसे पहले कि हम ये परियोजनाएं होती क्यों, ये परियोजनाएं बनाई कैसी गई भारत सरकार में।
ये कैसे बात आई यहाँ पे कि भारत में भी कुछ नदी घाटी परियोजनाएं बनानी चाहिए। तो हम बात करते हैं इसके उद्भव की, कैसे ये उत्पन्न हुए, यहाँ पे चीज़ें कैसे कंसेप्ट में आई है भारत सरकार के। तो सबसे पहले अगर हम बात कर ले तो विश्व में सबसे पहले नदी घाटी परियोजना का कंसेप्ट यूएसए लाया था। नदी घाटी परियोजना का कंसेप्ट लाने वाले वो कौन है, तो आप याद रखिएगा यूएसए है। और जो परियोजना लाए थे उसका नाम भी आपसे पूछा जाता है टेनेसी परियोजना। टेनेसी परियोजना इसलिए कि वहाँ पर टेनेसी नदी के ऊपर ये परियोजनाएं परियोजनाएं बनाई गई थी। यूएसए ने टेनेसी नदी पर बांध बनाया था, इसलिए इसकी नाम ही इन्होंने दिया था टेनेसी परियोजना। यानी कि विश्व की पहली परियोजना पूछा जाए तो किसने बनाया था, यूएसए ने। कौन सी परियोजना था, टेनेसी परियोजना। और कौन सी नदी पर पूछा जाएगा तो टेनेसी नदी पर बांध बनाया गया था। और उस समय जो थे हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उसी को देखकर इंडिया के प्राइम प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए और इसे ही देखकर भारत में भी नदी घाटी परियोजनाएं शुरू की गई। पहली नदी घाटी परियोजनाएं भी जो थी दामोदर घाटी, मैं अभी आपके सारी चीज़ें बताऊंगा, पर हम समझ लेते हैं कि इस परियोजनाएं से फ़ायदा क्या है। कई सारी इससे फ़ायदा हैं जो परियोजनाएं बनाई जाती है नदी घाटी परियोजना। पहली फ़ायदा तो आपको जो है उससे विद्युत उत्पादन की जाती है। औद्योगिक विकास कैसे, देखिए चीज़ों को एक बार समझने की कोशिश कीजिएगा। आपके मान लें यहाँ पे कोई एक नदी है, झेलम नदी ही बह रही है। अब इस नदी के चारों तरफ के आसपास क्या किया जाता है, चारों तरफ से इसको क्या किया जाता है, इसको बांध बना, इस तरह से बांध बना दिए जाते हैं। और एक मिनट फिर से मैं फिगर बनाने की कोशिश करता हूँ। ये आपकी झेलम नदी है, मान लेते हैं ये चल रही है, चारों तरफ से इसके बांध बना दिए जाते हैं इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद क्या किया जाता है, बीच बीच में इस तरह से यहाँ पे डोर बोल सकते हो, दरवाजे बोल सकते हो, गेट बोल सकते हो, कुछ भी आप बोल सकते हो जो बना दिए जाते हैं। और इससे फिर क्या किया जाता है, यहाँ से पाइपलाइन के थ्रू नहरें निकाल दी जाती है। यहाँ पे आपको क्या किया जाता है, कारखाने बैठा दिए जाते हैं जहाँ से बिजली की उत्पादन की जाती है। अब यहीं पे नदी के किनारे देखिए, नदी के जो ये नदी बह रही होती है उसी के बीच में क्या होता है, झील का भी निर्माण हो जाता है। अब इस झील के निर्माण से क्या होता है कि वहाँ का आसपास का जो इलाका हो जाता है, लोगों के लिए रोजगार भी उत्पन्न करने लगते हैं। जो लोग यहाँ पे देखने आते हैं, घूमने फिरने आते हैं, तो एक तरह से रोजगार की भी उत्पत्ति वहाँ पर हो जाती है। तो ये परियोजनाएं बहुत तरह से फ़ायदा करती है। तो क्या क्या लाभ है, जैसे कि पहला विद्युत उत्पादन में है, औद्योगिक विकास, क्योंकि देखिए कोई भी उद्योग अगर आपको लो स्टील ही आपको प्लांट बैठाना है तो उसके लिए सबसे पहले मैंडेटरी क्या चाहिए, पानी चाहिए, खनिज चाहिए। ये दो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो औद्योगिक विकास के लिए सिंचाई का विस्तार, देखिए पाकिस्तान अगर आप जाओगे तो वहाँ पर नदियाँ नहीं है, ये जो सिंधु नदी आती है, सिंधु नदी वहाँ पे इतना अच्छा डेवलप किया गया, नहरें, नहरों के द्वारा इतना अच्छा वहाँ पर डेवलप किया गया, उसके द्वारा ही वहाँ पे पूरी की पूरी सिंचाई की जाती है। कोई भी वहाँ पे, जैसे भारत में इतनी सारी नदियाँ हैं, वहाँ पे नहरों की इतना अच्छा व्यवस्था की गई है कि वहाँ पे इतनी सारी जो सिंधु के ऊपर उन्होंने जो परियोजनाएं बनाई, वहाँ से पूरे के पूरे नहरें इस तरह से निकाली कि वहाँ पे सिंचाई भी या बोले तो खेती की जाती है केवल सिंचाई के ऊपर ही, ठीक है, नहरों सॉरी नहरों से की जाती है। तो सिंचाई का विस्तार भी होता है, इसका बाढ़ पर नियंत्रण भी किया जाता है। बांध बनाने से क्या होता है, झीलों का निर्माण जैसे मैंने आपको बताया, और जिससे वहाँ के लोगों के लिए क्या होती है, रोजगार की उत्पत्ति होती है। तो इस तरह से यहाँ पे सारी चीज़ें क्या क्या फ़ायदा है और क्या परियोजनाएं कैसे आई। यूएसए जो है इसका कंसेप्ट लाने वाले थे, टेनेसी परियोजना, कौन सी नदी, टेनेसी नदी, और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे वहाँ उस समय प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है।
अब हम बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू ने, एक और अच्छा सवाल आपका एग्जामिनेशन में पूछा गया था, जवाहरलाल नेहरू ने नदी घाटी परियोजना को क्या कहा था? तो याद रखिएगा आधुनिक भारत का मंदिर कहा है। मतलब ये था कहने है कि आप मंदिरों जो बनाने में ये ज़्यादा कंसेप्ट लगा रहे हो, यूज़ कर रहे हो जो भी चीज़ को मटेरियल या फाइनेंशियली जो भी, तो आपको जो है परियोजनाएं बनानी चाहिए इस तरह से नदी घाटी परियोजना, जिससे काफ़ी ज़्यादा हमें फ़ायदा है। आप देख रहे हैं कितनी सारी फ़ायदा मैंने आपको बताया। तो जवाहरलाल नेहरू ने नदी घाटी परियोजना को क्या कहा? आधुनिक भारत का मंदिर कहा है। अब हम बात करेंगे झारखंड राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। बहुउद्देशीय इसलिए नाम लगाया कि इसका बहुत सारी उद्देश्य है। मैंने आपको बताया ना, नदी घाटी परियोजना के कारण बहुत सारे उद्देश्य, विद्युत उत्पादन करने के लिए, सिंचाइयों की वो सिंचाइयों के लिए हम जो है पानी की व्यवस्था कर लेते हैं, नहरें बना करके विद्युत उत्पादन की जाती है, औद्योगिक का विकास किया जाता है, रोजगारों की यहाँ से उत्पत्ति होती है, इतनी सारी चीज़ें जो है इसका जो है काफ़ी ज़्यादा उद्देश्य है, ठीक है, नदी घाटी परियोजना का। तो पहली परियोजना जो है भारत की बात कर लें या फिर हम झारखंड की बात करें, वो जो है दामोदर घाटी परियोजना। या परियोजना झारखंड पूछा जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक एक लाइन अब जो आपके सवाल बन रहे हैं जितना मैंने स्टार्टिंग से बताया। कौन कौन से पूछा जाएगा, कौन कौन से राज्य के बीच में ये दामोदर घाटी परियोजना है, तो झारखंड और वेस्ट बंगाल की संयुक्त परियोजना है। ये किसकी संयुक्त परियोजना है? झारखंड और वेस्ट बंगाल की। यह भारत की पहली, देखिए याद रखिएगा, ये भारत की, ये भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। यह परियोजना किससे देख करके प्रभावित होकर के भारत सरकार, जो प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी भारत में नदी घाटी परियोजना स्टार्ट की, तो यह परियोजना टेनेसी परियोजना से प्रभावित होकर भारत में शुरू की गई थी। बहुत ही अच्छा सवाल है यहाँ पे, ईयर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 1948 में दामोदर घाटी निगम की स्थापना की थी और ये दामोदर घाटी निगम यानी कि डीबीसी ने दामोदर घाटी परियोजना को संचालित करने के लिए ये क्यों स्थापित की गई थी दामोदर घाटी निगम डीबीसी की, ताकि ये दामोदर घाटी परियोजना को क्या कर सके, संचालित कर सके। तो कब ईयर आपसे पूछा जाएगा डीबीसी की स्टैब्लिशमेंट ईयर, तो 1948। हाल ही में करंट अफेयर्स यहाँ से सवाल आपके बन सकते हैं क्योंकि कुछ चीज़ें यहाँ से घटित हुई है। हाल ही में भारत सरकार और वेस्ट बंगाल सरकार और विश्व बैंक, याद रखिएगा विश्व बैंक पूछा जाएगा कौन सी बैंक, तो विश्व बैंक के मध्य पश्चिम बंगाल के दामोदर घाटी कमान क्षेत्र में सिंचाई सेवा तथा बाढ़ प्रबंधन के लिए 145 मिलियन डॉलर की ऋण समझौते पर अनुबंध किया। तो याद रखिएगा कौन कौन सी सरकार, भारत सरकार, पश्चिम बंगाल की सरकार और विश्व बैंक के मध्य कितने रुपए की यानी कितने डॉलर है, तो 145 मिलियन डॉलर, 145 मिलियन डॉलर के ऋण के समझौते पर अनुबंध किया गया है। इसका हेडक्वार्टर पूछा जाएगा डीबीसी का, तो कहाँ है, कोलकाता में। और इस परियोजना के अंतर्गत कितने बांध है, याद रखिएगा 8 बांध है, वो नाम भी आपको याद रखना होगा। वो 3 ऑप्शन में दे देंगे और एक दूसरे बांध दे देंगे, पूछ लेंगे कि कौन सी जो है ये दामोदर घाटी के दामोदर नदी घाटी परियोजना के ऊपर बनाए गए बांध नहीं है। तो यह याद रखना होगा, आठ के आठ बांध, छह जल विद्युत गृह भी बनाए गए हैं, तीन तापीय विद्युत गृह और एक अवरोधक बांध का निर्माण किया गया है। तो एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं इंपॉर्टेंट सेक्शन, दो कौन कौन से राज्य, झारखंड और वेस्ट बंगाल की ये परियोजनाएं हैं और ये भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। किससे प्रभावित होकर? टेनेसी परियोजना से प्रभावित होकर के भारत में शुरू की गई थी। कब शुरू की गई थी? 1948 में डीबीसी की जो है एस्टेब्लिशमेंट की गई थी। किस लिए, क्यों की गई थी? दामोदर घाटी परियोजना को संचालित करने के लिए। और हाल ही में भारत सरकार, वेस्ट बंगाल सरकार और विश्व बैंक के मध्य कितने डॉलर की है? 145 मिलियन डॉलर के ऋण के समझौते समझौते पर अनुबंध किया गया था। और इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछ लिया जाएगा डीबीसी का कहाँ है, तो कोलकाता में है। और कितने बांध इसमें बनाए गए हैं? आठ बांध बनाए गए हैं, छह जल विद्युत बनाए गए हैं, तीन तापीय विद्युत गृह बनाए गए, एक अवरोधक बांध बनाए गए हैं। अब हम बात करेंगे ये आठ बांध कौन कौन से नदी पे भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट। मेरे अगर आपने टेस्ट में दिए होंगे तो सेकंड टेस्ट में ही शायद मैंने यहाँ से आपके सवाल बनाए थे नदी घाटी परियोजना के। तो देखिए टेस्ट सीरीज लेने का मकसद यही था कि आपको पैटर्न समझ में आए कि कौन कौन से टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, jharkhand gk की नहीं, चाहे वो आपका नॉर्मल भारत की जीके यानी कि इतिहास, भूगोल, आप पॉलिटी बात कर लो या ज्योग्राफी ज्योग्राफी बात करो, स्टैटिक जीके का पोर्शन, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए पोर्शन। तो तो चलिए बात करते हैं आठ बांध के ऊपर, और वो जो बांध बनाई गई कौन से नदी, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आठ बांध में पहला हम तीन बांध के बारे में बात करेंगे, पंचेत बांध, अय्यर बांध, बेरमो बांध का जो निर्माण कराया गया है कौन सी नदी पे, तो दामोदर नदी पर। सेकंड तिलैया बांध, मैथन बांध और बाल पहाड़ी बांध कौन सी नदी पे बनाई गई, तो बड़ाकर नदी। ये किसकी सहायक नदी है, तो दामोदर नदी की सहायक नदी है। तो याद रखिएगा बड़ाकर आपको ऑप्शन में देगा। तो आपका कितना हो गया, तीन तीन छः। और दो बांध की बात कर ले, बोकारो और कोनार बांध जो बनाई गई है कौन सी नदी, बोकारो नदी, ये भी किसकी सहायक नदी है, तो दामोदर की सहायक नदी। ठीक है मेरे भाई, बोकारो नदी जो दामोदर की सहायक नदी है उस पर बोकारो और कोनार बांध। तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी कौन सी नदी, बड़ाकर नदी, ये किसकी सहायक नदी, दामोदर की सहायक नदी। और दामोदर नदी पे पंचेत, अय्यर, बेरमो बांध। तो ये याद रखिएगा, एटलीस्ट कम से कम ये तीन बांध तो याद ही रखिएगा आप। अब छह जल विद्युत गृह ये गृह जो बनाए गए वो भी याद रखना, तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी, पंचेत, बेरमा और कोनार। ठीक है, बेरमा और कोनार, एकदम ये छह रट जाइए जल विद्युत गृह, कोई एक ऑप्शन में नहीं रहेगा, आपको भिन्न आपको पहचानना पड़ेगा इसमें से। नेक्स्ट बात करेंगे स्वर्ण रेखा परियोजना की। यह परियोजना कब शुरू हुई थी, 1977-78। अब बहुत सारी किताब में ये ईयर है, कोई किताब में ई ईयर है, और गूगल भी आपको अब जो है कुछ गलत देता है आंसर, तो गूगल भी आप देख लीजिएगा, तो ये दोनों में से कुछ भी मिलेगा। मतलब गूगल पे तो आप भरोसा कर ही नहीं सकते, पहली बात तो ये अपडेटेड चीज़ नहीं होती गूगल, आप एक बात याद रखिएगा। और किताब, अब पहली बात तो jharkhand gk के लिए अगर आप सोर्स सोच रहे कि एकदम एग्जैक्ट चीज़ें, आप डाटा अगर फैक्ट डाटा की बात करते हैं तो एकदम मिलना मतलब पॉसिबल ही नहीं। कोई अगर आपको बोल भी रहा तो बेकार की बात है, कोई पब्लिश नहीं कर रहा है ही नहीं मार्केट में बुक्स। मैंने कई सारे बुक पढ़ रखे, तो फिर भी जो जेएसएससी आंसर देगा ऑप्शन में 877 देगा या 78 देगा, इससे ज़्यादा मतलब कि दूर वो जाएगा नहीं। तो कब शुरू की गई थी, 77 78 में शुरू की गई थी। यह परियोजना वर्ल्ड बैंक की सहायता से चलाई जा रही है। ठीक है, पूछा जाएगा किसकी सहायता चलाई जा रही है, तो वर्ल्ड बैंक की सहायता से चलाई जा रही है। और इसमें तीन राज्यों, यह जो है तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, वो कौन कौन सा? झारखंड, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा है। इस परियोजना के अंतर्गत स्वर्ण रेखा नदी पर चांडिल बांध एवं स्वर्ण रेखा की सहायक नदी खरकई पर ईचा बांध का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है, किया जा रहा है। इस परियोजना के अंतर्गत स्वर्ण रेखा नदी पर चांडिल बांध और स्वर्ण रेखा की सहायक नदी जो है खरकई, इस पर जो है ईचा बांध का निर्माण किया जा रहा है। इस परियोजना के तहत हुंडरू जलप्रपात से जल विद्युत उत्पादित किया जाता है, ठीक है। इस परियोजना के तहत जो है हुंडरू जलप्रपात से जल विद्युत उत्पादित किया जाता है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट एक तो आपका ईयर है, किसके सहायता से, वर्ल्ड बैंक की सहायता से, किसके संयुक्त परियोजना है, तो ये Jharkhand plus West Bengal plus plus Orissa की ये संयुक्त परियोजना है। और चांडिल बांध बनाया गया किस पर, स्वर्ण रेखा नदी पर, और इसकी स्वर्ण रेखा की सहायक नदी कौन, खरकई, इस पर कौन सा बांध बनाएगा, ईचा बांध। बस इतना ही इंपॉर्टेंट, ये आपका लाइन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। थर्ड जो है परियोजना मयूराक्षी परियोजना, ठीक है। यह परियोजना झारखंड एवं वेस्ट बंगाल की संयुक्त परियोजना। किसकी संयुक्त परियोजना? झारखंड एवं वेस्ट बंगाल की संयुक्त परियोजना। इस परियोजना के तहत दुमका जिले में मेसानजोर नामक स्थल पर कनाडा देश की सहायता से बांध का निर्माण किया जा रहा है और इसकी मीटर आपकी लंबाई पूछी जाएगी 640 मीटर लंबी है, 45 टू 47 मीटर ऊंचा है, ठीक है। तो किसकी संयुक्त परियोजना हो गई है? झारखंड एंड वेस्ट बंगाल की। और इसके तहत अगर हम लोग बात कर लें, दुमका जिले में क्या है, मेसानजोर नामक स्थान पर कनाडा देश की सहायता से, याद रखिएगा किस देश की सहायता से, कनाडा देश की सहायता से बांध का निर्माण किया जा रहा है। 640 मीटर क्या है, ये लंबा है और इसकी ऊंचाई जो है 45 से सीटर सैंतालीस मीटर क्या है, ये ऊंची है, ठीक है। इस बांध के नीचे जो है तिलवा तिलपारा में तिलपारा में जो है 311 मीटर, याद रखिएगा ये डाटा, 311 मीटर लंबा एक अवरोधक बनाया जा रहा है, ठीक है। हो सकता है 310 दे दे, 309 दे दे, 312 दे दे, तो इसके लिए परेशान होकर कमेंट सेक्शन में कमेंट मत कीजिएगा, ठीक है ना। और इस अवरोधक बांध से दोनों किनारों से क्या किया जाएगा, सिंचाई हेतु नहरें निकाली गई है, ठीक है, जो जो झारखंड एवं बंगाल की 3 लाख हेक्टेयर भूमि पर सिंचाई करती है। तो देखिए मैं बता दे रहा हूँ आपको याद क्या करना, मयूराक्षी परियोजना किसकी संयुक्त परियोजना है, झारखंड एवं वेस्ट बंगाल की है, ठीक है। दूसरा आपको याद क्या करना है, इस परियोजना के तहत क्या है, दुमका जिले में मेसानजोड़ नामक स्थान पर कनाडा देश की सहायता से कित जो बांध का निर्माण किया जाएगा कितना मीटर लंबा, 640 मीटर और 45 से सैंतालीस मीटर क्या है वो ऊंचा है। और इस बांध के नीचे जो है एक तिलपारा में 311 मीटर लंबा एक अवरोधक बना, याद रखिएगा अवरोधक बांध बनाया गया, याद रखिएगा अवरोधक, बार बार मैं कर रहा हूँ। और इस अवरोधक बांध से दोनों किनारों पर सिंचाई हेतु, तो ये आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इस बांध के नीचे एक तिलपारा में 311 मीटर लंबा एक अवरोधक बनाया गया है। और उसके बाद आपको जो यहाँ पे क्या बनाया गया, दुमका जिले में मेसानजोड़ नामक स्थान पर कनाडा देश की सहायता से बांध का निर्माण किया जा रहा है, छह सौ मीटर, छह सौ चालीस मीटर लंबा और 45 से 47 मीटर ऊंचा, ठीक है। तो ये परियोजनाएं में देखिए आपको चीज़ें रटनी है, लेकिन यही चीज़ें क्या रटनी है सारी डाटा आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। कुछ ज़्यादा इसमें समझने की बात भी नहीं है। नेक्स्ट आपकी परियोजना जो है उत्तरी कोयल परियोजना। यह परियोजना जो है पलामू मंडल पलामू मंडल के गढ़वा जिले के कुटुक्कू गांव के पास कुटकू गांव के पास उत्तरी कोयल नदी पर निर्माण किया जा रहा है, ठीक है। यह परियोजना जो बनाया जा रहा है पलामू प्रमंडल के गढ़वा जिले के कुटकू गांव के पास उत्तरी कोयल नदी पर निर्माण किया जा रहा है। इस योजना के अंतर्गत 24 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाना, ठीक है।
तो ये मेगावाट भी आप याद रखिएगा, 24 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है इस योजना के अंतर्गत, ठीक है। तो यह योजना जो है पलामू परमंडल के गढ़वा जिले के कुटकू गांव के पास उत्तरी कोयल नदी पर निर्माण किया जा रहा है, ठीक। तो ये टोटल का टोटल जो मैंने आपको बता दिया आपको बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के बारे में, आपको टोटल चार परियोजना मैंने बता दिया है। आई थिंक क्लियर है इधर आपको। अब हम बात कर लेते हैं कुछ विद्युत परियोजना, ताप विद्युत परियोजना है और एक है जल से, जलों के द्वारा जो विद्युत उत्पादन की जा रही है और कोयला। मेनली देखिए झारखंड की अगर बात कर ले तो कोयला यहाँ पे प्रमुख है और यहाँ से सबसे ज़्यादा बिजली उत्पादन भी जो होता है कोयले से ही होता है। तो हमारे लिए मुख्य यही है ताप विद्युत परियोजना पर दोनों देखेंगे हम लोग। तो ताप विद्युत परियोजना कोयले से जो उत्पादन की जा रही है बिजली और जल विद्युत परियोजना यानी जल से जो बिजली उत्पादन की जा रही है झारखंड में, इसके बारे तो पहला हम बात करेंगे बोकारो बोकारो ताप विद्युत गृह की, या कोयले पर आधारित प्रथम विद्युत संयंत्र बोकारो ताप विद्युत गृह स्थापित किया गया। तो पहला या जो है प्रथम विद्युत संयंत्र बोकारो ताप विद्युत गृह स्थापित किया गया है। इसकी उत्पादन क्षमता आपको याद रखना 630 मेगावाट है बोकारो ताप विद्युत गृह की, ठीक। बस यही याद करना आपको। या कोयले पर आधारित प्रथम विद्युत संयंत्र, प्रथम पूछा जाएगा प्रथम विद्युत संयंत्र कौन सी है तो बोकारो ताप विद्युत गृह। इसकी क्षमता कितनी है तो 630 मेगावाट। देखिए अगर मतलब कि सेटर का बहुत दिमाग पगलाएगा या फिर परेशान करना चाहेगा तो इस तरह के सवाल पूछ लेगा, मेगावाट कितनी है क्षमता। चंद्रपुरा की अगर बात कर ले, स्टैब्लिशमेंट ईयर पूछा जाएगा 1965 में बोकारो जिले में है 890 मेगावाट, ठीक है। एक बार स्टैब्लिशमेंट ईयर आप लोग चेक कर लीजिएगा क्योंकि हर किताब में अलग अलग है, इसके लिए आप परेशान नहीं होगा, मैं पहले ही बता दिया, इसलिए इसलिए कमेंट मत कीजिएगा इस चीज़ को लेकर के, ठीक। नेक्स्ट थर्ड जो है पतरा पतरातू ताप विद्युत गृह चौथी पंचवर्षीय योजना में सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किया गया था। कब किया गया था? 1973। और ये जो ईयर का मैंने जो मेंशन किया ना वो जेएसएससी ने जो आंसर एक्सेप्ट किया था, ठीक है, आंसर की मैं वो मैंने यहाँ पे दे दिया, क्योंकि आप कुछ भी पढ़ लीजिए, कोई किताब आप पढ़ लीजिए, जेएसएससी जो आंसर देगा वही आपको मानना पड़ेगा। तो 1973 यहाँ पे दिया हुआ था। और यह जो है आपका कहाँ पे, रामगढ़ जिला में है, या देश के बड़े ताप विद्युत गृहों में से एक है। देश के बड़े ताप विद्युत गृहों में से एक पूछा जाएगा झारखंड में स्थित उस ताप विद्युत गृह का नाम बताइए जो देश के बड़े ताप विद्युत गृहों में से एक है, तो वो कौन सा है? पतरातू ताप विद्युत गृह। कहाँ पे पड़ता है? तो रामगढ़ जिला में। चौथी पंचवर्षीय योजना में सोवियत संघ के सहयोग से ये स्थापित किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट और ईयर भी काफी इंपॉर्टेंट सेवेंटी थ्री। इसकी क्षमता पूछ लिया जाएगा तो 4000 मेगावाट है। और इसी से जो आपका एचईसी जो है विद्युत सप्लाई इसमें किया जाता है, इसमें जो एचईसी में जो विद्युत सप्लाई की जाती है इसी से की जाती है पतरातू से। तेनुघाट ताप विद्युत गृह जो है इसका स्टैब्लिशमेंट ईयर 1919 है, 1990 है, और रांची के तेनुघाट के लाल पनिया नामक स्थान पर यह स्थित है और उसकी उत्पादन क्षमता कितनी है? चार सौ चार सौ बीस मेगावाट। मैथन ताप पे ऊर्जा केंद्र की बात करें तो इसकी उत्पादन क्षमता केवल याद रखना है तो कर लीजिएगा 1050 मेगावाट है, लेकिन इस नाम को बस याद रखिएगा मैथन ताप पे जो धनबाद वाला सेक्टर है वहां पे मिलता है आपको ये, ठीक है। जल विद्युत परियोजना की अगर बात कर ले तो पहला जो है तिलैया तिलैया जल विद्युत केंद्र, प्रथम जल विद्युत केंद्र तिलैया में उन्नीस में स्थापित किया गया था। जल विद्युत, प्रथम जल विद्युत केंद्र कब स्थापित किया गया था और कहाँ? तिलैया में उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित किया गया था। या बड़ाकर नदी, दामोदर नदी की जो सहायक नदी है पर स्थापित किया गया था। कौन सी नदी? बड़ाकर नदी पर, और कोडरमा जिले में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट। और इसकी अगर बात करें तो साठ मेगावाट, देखिए किलोवाट में देगा तो साठ हज़ार हो जाएगा, क्योंकि वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। सेकंड, मैथन जल विद्युत केंद्र, करना इसमें कुछ नहीं भाई, आपको याद ही करना है, इसमें मैं कुछ ज़्यादा डिटेल आपको समझा भी नहीं सकता हूँ, इसलिए जल्दी से इसको खत्म भी करेंगे हम लोग। और इसके बाद जो हमारा वीडियो होगा खनिज के ऊपर, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, झारखंड के संदर्भ में भी और भारत के संदर्भ में भी करूँगा उसके कवर, ठीक है। आई डोंट थिंक सो कि वो एक वीडियो में कवर हो पाए, और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा वो। उन्नीस सौ सत्तावन में मैथन में जल विद्युत केंद्र की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ सत्तावन में मैथन में स्थापना की गई थी। यह विद्युत केंद्र बड़ाकर नदी पर स्थित है। कौन से जिला पड़ेगा? धनबाद जिला में पड़ेगा। और गैस टरबाइन पर आधारित विद्युत उत्पादन केंद्र पूरे झारखंड में एक, पूछा जाए गैस टरबाइन पर आधारित विद्युत उत्पादन केंद्र पूरे झारखंड में कौन सा, एकमात्र केवल एक यही है, मैथन जल विद्युत केंद्र। इसलिए ये सब चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जामिनेशन के लिए। उत्पादन क्षमता साठ मेगावाट, नहीं भी करिएगा याद कोई दिक्कत नहीं है, मेगावाट उत्पादन क्षमता। तो पंचेत जल विद्युत केंद्र जो है आपका, इसे जो है धनबाद और पुरुलिया, वह जो वेस्ट बंगाल की सीमा पर स्थापित किया गया है। तो याद रखिए धनबाद और पुरुलिया, ये नाम याद रखिएगा, ऑप्शन में मिलेगा ये आपको पुरुलिया। और उन्नीस सौ उनसठ में दामोदर नदी पर स्थापित किया गया था। कब स्थापित किया था? उन्नीस सौ उनसठ में दामोदर नदी पर स्थापित किया था। इसकी क्षमता भी साठ मेगावाट है। अच्छा, जो केवल सचिवालय की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए मैंने स्पेशल सा टेलीग्राम ग्रुप बना रखे हैं, आठ सौ के आसपास स्टूडेंट वहाँ जुड़ चुके हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे सारी चीज़ें, क्यूज़ वगैरह जो भी चीज़ें चलाई जा रही है वहीं पे है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट हमारा जो जल विद्युत गृह जो केंद्र होगा, अय्यर जल विद्युत केंद्र, ये कौन सी नदी पर स्थित है पूछा जाएगा, दामोदर नदी पर स्थित है। इसकी क्षमता नहीं भी आप स्किप कर सकते इसे। कोनार जल विद्युत केंद्र हजारीबाग जिले में स्थित है। उन्नीस सौ पचपन में बोकारो नदी, जो दामोदर नदी की सहायक नदी है, पर स्थित है, ठीक है। तो इतनी से इतनी से वो बातें हैं। और एक बात और है यहाँ पे, अंतिम जल विद्युत परियोजना जो है वो आपकी स्वर्ण रेखा जल विद्युत परियोजना है। ये परियोजना कहाँ है? तो रांची जिले के ओरमांझी प्रखंड में स्थित है। स्टैब्लिशमेंट ईयर आपसे पूछा जाएगा 1989 में, और इसकी मेगावाट जो है 130 मेगावाट उत्पादन क्षमता है। तो पूरा पूरा जल विद्युत परियोजना बात कर ले, ताप विद्युत की बात कर ले, या फिर जो जितनी भी नदी घाटी परियोजना झारखंड के संदर्भ में हमने पूरा का पूरा कवर कर लिया। इससे एक सवाल बाहर नहीं आएगा, अगर आना होगा तो यहीं से आएगा, और डेफिनेटली मान के चलिए यहाँ से एक सवाल आपके आएंगे एग्जामिनेशन में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है ये। अब हम भारत के भूगोल में जितने घाटी परियोजना है याद रखिएगा, तो मैंने नदी के अकॉर्डिंग सारे चीज़ अलग कर दिए। झेलम नदी, ठीक है, तो कौन सी परियोजना है? किशन गंगा परियोजना, उरी परियोजना, तुलबुल परियोजना, ठीक है। कौन कौन सी परियोजना है झेलम नदी पर? किशन गंगा परियोजना, उरी परियोजना और तुलबुल परियोजना। सेकेंड क्वेश्चन, व्यास नदी पे कौन कौन सी परियोजना है? पोंग परियोजना। देखिए क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा कि किशन गंगा परियोजना जो है कौन सी नदी पे, तो झेलम नदी। उरी परियोजना कौन सी नदी पे, तो झेलम नदी। तुलबुल परियोजना कौन सी नदी पर है, तो झेलम नदी। ब्यास नदी में कौन सी परियोजना है, तो पोंग परियोजना।
थर्ड जो है चिनाब नदी पर कौन कौन सी परियोजना है? बगलीहार परियोजना, दुलहस्ती परियोजना, सलाल परियोजना। कौन सी नदी पे? तो चिनाब नदी में। बगलीहार परियोजना, दुलहस्ती परियोजना, सलाल परियोजना कौन सी नदी पे? तो चिनाब नदी पर स्थित है। नेक्स्ट आपका चौथा जो आएगा, सतलज नदी पर कौन कौन सी परियोजना है? नाथपा झाकरी परियोजना, झारखंड नागल परियोजना, हरिके बैराक परियोजना। ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ये तीनों याद रखिएगा, सतलज नदी पर बनाई गई है। भगीरथी नदी की बात कर ले तो इसमें टिहरी बांध जो उत्तराखंड में स्थित है, भारत का सबसे ऊंचा बांध 261 मीटर है इसकी, ये भी याद रखिएगा, हाइट 261 मीटर है और भारत की सबसे ऊंचा बांध जो है टिहरी बांध कौन सी नदी पे? तो भगीरथी नदी पर, ठीक है। नेक्स्ट चंबल नदी पर जो बनाई गई है गांधी सागर परियोजना कहाँ पर, इस तरह से भी पूछा जाएगा इसका लोकेशन, इसका लोकेशन तीनों का याद रखिएगा। गांधी सागर परियोजना मध्य प्रदेश में है, महाराणा प्रताप सागर बांध कहाँ है? तो राजस्थान में है, और जवाहर सागर परियोजना कहाँ है? तो राजस्थान में है। और ये तीनों परियोजना किस नदी पर है? तो चंबल नदी पर बनाई गई है, ठीक है। नेक्स्ट रिहंद नदी के बारे में आपसे पूछा जाएगा इस पर कौन सी परियोजना, तो रिहंद परियोजना उत्तर प्रदेश में, तो ये ईजी है आपके लिए। बेतवा नदी पर कौन सी परियोजना बनाया गया? तो माता टीला परियोजना, ये आता बहुत बार पूछा गया ये सवाल आपके एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट गोदावरी नदी पर जो परियोजना बनाई गई है जायकवाड़ी परियोजना जो महाराष्ट्र में है, और पयमपाद परियोजना जो कर्नाटक में, तेलंगाना की इसे जीवन रेखा भी कहा जाता है। पूछा जाएगा तेलंगाना की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो पयमपाद परियोजना को कहाँ? तो कर्नाटक में। अब जो जो मैंने मेंशन किया ना कर्नाटक, महाराष्ट्र, और यहाँ पे आपको तीन मैंने जो बनाया कि गांधी सागर परियोजना एमपी, महाराणा प्रताप सागर बांध राजस्थान और जवाहर सागर परियोजना राजस्थान चंबल, ये तीनों याद रखिएगा। और साथ के साथ इधर जो मैंने दो आपको बताया, जायकवाड़ी परियोजना महाराष्ट्र में और पयमपाद परियोजना कर्नाटक में, जो तेलंगाना की जीवन रेखा, कौन सी नदी? तो गोदावरी नदी। पूछ लियागा, थोड़ा सा कठिन करेगा। पयमपाद परियोजना है किसकी? कर्नाटक की। आप पीसीएस का पेपर दीजिएगा, इस तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, और आपका एसएससी का पेपर है तो गोदावरी नदी का डायरेक्ट आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कृष्णा नदी पे कौन कौन सी, अलमाटी बांध जो कर्नाटक में है और नागार्जुन सागर बांध जो आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा कृष्णा नदी इसका आंसर होगा, कृष्ण नदी पर बनाए गए ये बांध है। कावेरी नदी पर बनाए गए शिव समुद्रम बांध जो कर्नाटक में है और मेट्टूर बांध जो तमिलनाडु पर है, ये दो बांध इसमें किसमें बनाई गई है? तो कावेरी नदी पर बनाई गई है। पेरियार नदी पर बनाई गई है इडुक्की बांध जो केरल में स्थित है, याद रखिएगा बहुत बार पूछा गया ये सवाल है। नेक्स्ट नर्मदा नदी पर बनाई गई इंदिरा गांधी परियोजना मध्य प्रदेश में। सरदार सरोवर परियोजना कहाँ है? तो गुजरात में। ये कौन सी नदी? तो नर्मदा नदी। काफी बार पूछा गया ये आपका दोनों का दोनों परियोजना, ये तीन। नेक्स्ट ताप्ती नदी की बात कर ले तो बनाई गई जो है उकाई परियोजना जो गुजरात में है, ताप्ती नदी में बनाई गई है। महानदी बहुत ही इंपॉर्टेंट, हीराकुंड परियोजना जो उड़ीसा में है, इस उड़ीसा की कहाँ पे? तो कटक में। और तुंगभद्रा नदी पर जो बनाएगा तुंगभद्रा परियोजना कर्नाटक में। तो पूरी की पूरी परियोजना आपका कंप्लीट है। पूछा जाएगा तुंगभद्रा परियोजना कौन सी नदी? तो तुंगभद्रा नदी। हीराकुंड परियोजना कौन सी नदी? महानदी। उकाई परियोजना बहुत बार इंपॉर्टेंट है ये आपका, गुजरात में है और ये किस नदी पे? तो ताप्ती नदी पर बनाई गई है।
तो आई थिंक आपको आ, सारा चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो देखिए पूरी की पूरी चीज़ें जो है यहाँ पे आपको करा दी गई है नदी घाटी परियोजना से लेकर के झारखंड की या फिर भारत की हम बात कर ले। और नेक्स्ट इस वीडियो इस वीक में ही हम जो है आपका टेस्ट फाइव नंबर जो है आपका यहाँ पे लॉन्च करूँगा यूट्यूब पर ही फ्री ऑफ कॉस्ट एक अच्छे कंटेंट के साथ टेस्ट सीरीज को यहाँ पे लाऊंगा। तो जितना अधिक हो सकता है आप इसे अटेंड करने की कोशिश कीजिए। साथ ही साथ आप हमारे पेड टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपके बारह सौ सवाल साथ में मैथ्स रीजनिंग को भी कवर किया जा रहा हो मैथ्स के सॉल्यूशन के साथ। और दूसरी बात, आपको यहाँ पर भी आपको बारह सौ सवाल इधर मतलब चौबीस सौ पच्चीस सौ सवाल कर लेने के बाद और हमारे पूरा जो झारखंड हिस्ट्री, झारखंड भूगोल, झारखंड पॉलिटी की सारी क्लास अटेंड करने के बाद मैं आपको डेफिनेटली कहता हूं कि आपको तीस क्वेश्चन में आप कम से कम ट्वेंटी ट्वेंटी कम से कम प्लस, यानी कि कम से कम तो मैं आपको बोलता हूं कि बाईस क्वेश्चन कम से कम सही कर पाओगे, जित कर पाओगे जितना मैंने करा दिया। अगर आपने कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट कर लिया तो पच्चीस प्लस तक आप पहुंच सकते हो और इतना सही कर लेना jharkhand gk में काफ़ी मायने रखता है। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप हमें लाइक करिएगा, आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। एक नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मिलूंगा झारखंड की खनिज से, और झारखंड की खनिज से मैं आपको रूबरू कराऊंगा, चीज़ें समझाते हुए मैं वहाँ पे पूरी चीज़ें समझाऊंगा। यहाँ पे कोई चीज़ें समझाने वाली नहीं थी। और उसके साथ में भारत की खनिज अगर हो सके तो मैं कराऊंगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बड़ा टॉपिक, वो बड़ा वीडियो भी बन सकता है। तो चलिए फिर जैसा भी होगा मैं आपके लिए जितना अच्छा होगा मैं करने की कोशिश करूँगा। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।